साथियों, 36 गड़की कॉंग्रेस सरकार, आपको लूटने का कोई मोका नहीं छोड रही। इन्होंने तो महादेव के नाम को भी नहीं छोड़ा है। दो दिन पहले ही राइपूर में बहुत बड़ी कारवाई हुई है। रुपयों का बहुत बड़ा धेर मिला है। लोग कह रहे हैं कि ये पैसा सत्ते बाजों का है, जुए का खेल खेलने वालों का है। और जो उन्होंने चत्तिसगर के गरीबों को, चत्तिसगर के नवजवानों को उनको लूट करके जमा किया हुआ है। लूट के इसी पैसे से कॉंग्रेस नेता अपने घर भर रहे हैं। मिडिया में आ रहा है कि इस पैसे के तार चत्तिसगर के उन तक जा रहे हैं। मालू मैंने किस तक जा रहे हैं। कहां तक पहुंच रहे हैं। चत्तिसगर के लोगों को मालू मैंने कहां तक पहुंच रहे हैं। जरा जोर से बताईए कहां तक पहुंच रहे हैं। यहां की कॉंग्रेस पार्टी ने यहां की सरकार ने यहां के मुख्यमंत्री ने चत्तिसगर की जनता को बताना चाहिए कि दुबई में बैठे इस गोटाले के आरोप्यों के साथ उनके क्या समंद है। जानना चाहिए नहीं जानना चाहिए। कुछ तो होगा ना। आखिर क्यों ये पैसा पकड़े जाने के बाद यहां के मुख्यमंत्री बोखला गए हैं। मैदान में उतर आए हैं। और मैंने तो सुना हैं कि नेता यहां के दभी जबान में हमार यहां मैसेज पहुँचा रहे हैं। हम भी देख लेंगे। हम भी तुमारे यहां कहीं पैसे रखवा दे करके पुलीज भेज देंगे। यह धमकियां किसको दे रहे हो। यह किसको डरा रहे हो। यह जनता है, सब कुछ जानती है। मोधी को तो यह कॉंग्रेसी दिन रात गालिया देते हैं। हर दिन मैं 2.5 किलो गालिया घाता हूँ। लेकिन यहां के मुख्यमंत्री अब देश की जाँचे संसया, देश के सुरक्षाबल उनको भी गाली देने लगे है। इन साथियों पर भी अनाप्षना और आरोप लगा रहे हैं। लेकिन मैं 36 गड़ के अपने भाईयों और बेहनों को कहूंगा। यह मोधी है, गालियों से डरता नहीं है। ब्रस्टा चारियों का हिसाब करने के लिए ही तो आपने मोधी को दिल्ली भेजा है। ब्रस्टास